वो मेरा खुद का टेलेंट था इसको मैं गेन कर चुका हूं उस प्रोफेशन में मैं चल चुका हूं आएंगे कि आप पूरा आस खोद होगे कि अब कुछ नहीं बचेगा सब खतम लेकिन स्टार्ट अप कैसे किया जा सकता इस रेट के बिजनेस का मतलब क्या कि चीज तोनों सोला और दस टैर पे क्यों नहीं गया जब यूटुब चालू किया था तो मुझे बहुत सारे यूटूबर है कैसे क्या मेहनत करते करते मैंने सुचुवेशन समाली हैंडल किया लगवान पर भरोसा राका है लो काई सब्सक्राइब का मेरे पास टाइम नहीं था बिलकुल पर तो मैं जल्दी से इसको शूट करूं यह है महिंद्रा का ब्लाजो एक्स-35 आप देखेंगे देखेंगे ब्लाजो एक्स-35 की बैजिंगे सबसे पहला स्पेसिफिकेशन बता देता हूं एम पावर फ्यूल स्मार्ट 7.2 लिटर का इंजन हाला तो मेरी वह छोड़ दीज तो यह 35 लिखा हुआ तो इसका मतलब यह है 35,000 कीजिस का पूरा ग्रांस विकल वेट है वो 260 लिटर का जो है इसमें डीजल टैंक आ जाता है पाकी जो पूरी चीज़े हो पुछेंगे थुड़ा कीचल विचल हो रही गंदा हो रहा है मैं प्रोफाल दिखा दूं हमेशे आ मैं आपको दिखा हूं तो देखें बड़े-बड़े हैं और यह देखें इसका जो एक्जॉस सिस्टम है कितना जबर्दस लगा है खुला है हमेशा फैक रहता तो जादा देखने को मिलता नहीं है उस तरफ से बागी चीज़े दिखा हूँआ है पैटरी इसकी यह पे लग अजरा हुआ है यह फिल्ट्रेश का लगा हुआ है अब अंदर चलते हैं अब रही है प्रेशर सेड नहीं बागी आप हांसे एडजेस कर सकते हैं यहां कर सकते हैं यहां ग्राबिंग दे रखी है और यह इसके आपिटी पैडल रूर की तरफ चले तो दोर में को ज्यादा सब्सक्राइब का पुरा डोर एडिये का लुक है स्टोरेज अच्छा है उपर चड़ता है तो थोड़ा अच्छा इजी है एक हास में यहां से पगाड़के इसमें चड़ सकता हूं यह देखें बैट जाए यहां पर पर मिल जाता है क्या नाम है आपका पुषपेश है हमारे आप से मिलगे कि आप पहले से चानल जानती है और वीडियो देखते हैं तो पुषपेश भाई आप चला रहे हैं महींद्रा का एक सब्सक्राइब कौन सा मॉडल ट्रक है यह 2022 मॉडल है 2022 मॉडल है 2022 मॉडल है दो साल पुराना है दो साल से आप ही चला रहे हैं इसको हाथ तो मिला ही बहुत बहुत स्वागत आपका भी और देखिए सबसे पहले में ट्रक बता दो फिर अपने पुषपेश भाई से बात करेंगे यह इसकी एमाइडी स्क्रीन है और यह एसी वाला है नौन ऐसी वाला है बाकि इसमें बटन सब्सक्राइब यहीं पेस का हैंड है यहां पर क्या सिस्टम दे रखें यहां पर बटन यहां पर देखेंगे बाकी तो बहुत अच्छी है और जो डैश्बर्ड है मतलब हाँ स्पेस भी बढ़िया दो लोगों के इसाब से बाकी टिपर में स्विपर केबिन का जाधा काम रहता नहीं डे के बिन ही इसमें आत पर यहां पर इस तरफ यहां पर कुछ भी सिस्टम नहीं यह बस यहां पर स्टोरेज वहां पर मिल जाता है उपर यह फ्यूज बॉक्स दिया होगा है आप अचा और उदर उपर की तरफ कुछ बाइब बागेरा सामार लगाना यह आपने अलग से मिजिक सिस्टम लगा यह के टोड़्य सवान अगेरा रखने के लिए आपने रख रखे हैं तो वैसे कितने का होगा अधिपश भाई यह १ाई चैकने लिया हुआ है ठाटी और लग का तो तूरा लोन बंच सब पड़ा यहा पूरा कम्प्लिट कम्प्लिट लोन का पनीन निकाला है तो 38 लाग का न तो मैं चाहूंगा कि आप यहां पर बेठें जहां में प्लीज प्लीज जिसके में बताया अर्जेम में वीडियो था तो कुछ चीजे में बाद में भाई से जाते बाद कूछ ली थी कि आट कर दूंगा सबसे बले बता दूँ कि यह जो महिंद्रा वाला टिपर है कि इसकी ए टिपर खड़ी लेकिन बड़ी यूनिक चीज मुझे यह लगी कि ना टाटा ना अशोग लिलिड ना कुछ आप गए महिंद्रा के टिपर की तरफ कुछ कारण है विसे इस कारण पहला एब्रेज हां दूसरा सस्पेंशन हां और पिकप भी अच्छा है इसका गाड़ी का सर टार रखती है आट यू पासिंग तो 25 टन तक आराम से लेकिन तर्फ यह देती है तो सब्सक्राइब के बीच में आता है अगर ड्राइवर अच्छे से चला उसको एक रण बढ़ी अच्छे से चला डिसिप्लीन से तो देती है मसीने देती है आप खुद भी इसी वे ट्रक अब अगर यह टाटा वाले टिपर के अगर अब बात करें तो इसकी आती है मंधली माई एक लाक अठाई सब्सक्राइब तो टाटा से अब सैटिस्फाइब नहीं हुए क्या नई सैटिस्फाइब बहुत बढ़िया मसीनरी दूसरा आपने सस्पेंशन की बात करी इसमें ज़रूरी फून होगा आपको उठाली पुश्पेज भाई दूसरा सस्पेंशन की आप ब लगता है भरी गाड़ियों में आप एसा फील करोगे साब कार में चल रहे हो बिल्कुल जचका आपको ब्रेक जर्क लगे गए नहीं बहुत ज्यादा कमफर्ट है केविन भी बढ़ा है इसका आप पेर लंबे कर सकते हो अच्छा है बतलब में भी अच्छा हेल्दी इंसान तो थोड़ा कमफर्ट लगता है सीट में हाँ ठीक है माला फॉर्म बाली गद्धी है थोड़ा एजस्मेंट करके चलना पड़ता है अच्छा जैसे 2022 मॉडल तो है पुषपेश भाई है आपने कब लिया था मैंने अभी इसको एक साल पहले लिया है आपने एक साल पहले लि जो अंडर वारंटी काम है वो शोरूम पर कराता हूं अच्छा आफ्टर मार्केट भी करवा लेते हैं तो अब तब कहां आपको ज्यादा बेनिफिट दिखता है कराने में काम का को देखा जाओं तो महिंद्रा का जैसा कि चलन कम है तो बाहर क्या मेकेनिक लोग इसको समझ क्या माद करें किलो मीटर के साफ से नहीं होती किलो मीटर भी से होती है लेकिन पूरा परफेट अगराइड एरिया तो घंटे के साफ सोती बड़ी मसीनरी की अच्छा तो कितने घंटे में मतलब करवाना जैसे पहली सर्विसिंग होती यह पान्सों गंटे पर दूसरी होती कि अब को इसमें घंटे पता चलते आपको बताता है जो GPS में भी पूरा बताता है कि इतना चली हुई व्योदी तो एक ब ह्सक्राने जाते तो क्या आपका खर्चा बैठता हो इसमें तो कुछ नहीं थोड़ा बड़ा खर्चा ही रहता है सेकंड सर्विस नोगी ज्यादा रहता है क्योंकि ज्याद चल लेती है गाड़ी तो ओएल पूरा इंजन की और पूरी गाड़ी का पूरा ग्रीज वगेरा पूरा कम्प्लीट काम होता है तो उसमें खर्चा धुड़ा जादा बढ़ता है एक बार आपना सुना सकते हैं जी सोना दिंगे फर्स सर्विस जब भाइने कराए थी तो फाइफ थाउजन के संतिंग श्पेंस आया था पांच हज़ार का खर्चा था जैसा कि भाइने बता है कि काफ कि काफी स्मूध तरीके से स्टार्ट हो गई है मतलब ताटा थोड़ा घर करें लग रहा हो गया है चीज़ी साब से आपने बताए कि दो लाग किलोमेटर ही चलने वाली काफी स्मूध बाई मतलब बहुत दबर्दोस फील आ रहा है अंदर बिल्कुल वाइब्रेशन नहीं थोड़ा नहीं तो दूसरी अधर गारियों में थोड़ा सा चर्क लगता है बइप्रेशन आता है इसमें जाब बाईब्रेशन नहीं है क्या क्या चीज़े होती है इसमें कुछ पेज बढ़ये नामने यह थोड़ा डिजीटन डिस्पल है एणालोग डिस्पल आ अपना आर अपना option मिल जाता है आप इसको manually समझ सकते हो कि कितना किलोमेटर चली हुई कितना नहीं चली हुई है trip info पे जाओ आप select पे click करेंगे तो आपके किलोमेटर ही बता दिया कि पहली trip में कितनी चली है दूसरी trip में कितना चली हुई है अच्छा यह टोटल कितनी चली हुई एक लाग अधितर है किलोमेटर चली हुई हुई मैं सबसे पहले तो बहुत जादा खुश हुँ आपके लिए खुश इसलिए हूँ क्योंकि जो एक negativity लोग लेके बेठे हैं कि बिजनेस बहुत बेकार है यह है तो बड़ा अच्छा लग आप मिलके काम करना तो आपको देखके रॉप से बात करने फिल तो हुआ कि आप एड़िक्टे इंसान है सर मैं अलन सीटी से ग्रिजूशन करके वेटा बात्र आ अपना अपना वहाल में अलन सीटी से मैं जो अब बात कर शुशन किया था अधार ुबार्वारा को मैंने भ गाड़ी मोटरबाजी का काम में यह मेरा घर का धंदा है तो वह प्रफेशन को तुमें लेकर चल ली रहा हूं साथ में यह भी में लेकर चल रहा हूं एक बड़ा आपने मोटिवेट बात कही और क्या कहना चाहेंगे आप जैसे ट्रक बिजनेस में आए हैं तो मतलब कर सकता ह हरइं साय आप कुछ नहीं क्या Jesúsपका डरा हूं सर्जी हरा कि आप इस में उतार अओ और आइंगे आएंगे कि आप पूरा आस खोद होगे कि अब कुछ नहीं बचेगा सब खतम लेकिन उतार के साथ चड़ाव भी आएंगे जी कि सब कुछ एक पल में चेंज हो जागे कि नहीं यार कल में कुछ और था कर्जे में मेहनत करते करते मैंने सुचुवेशन समाली हैंडल किया अग कि यह रेटी वाला नसमिदल है तो दोनों जगह से बढ़ते हैं नर्मदा रेट वहां से बढ़ता होंगा आप नस्रो लगंज से अब ही करेंडली क्या रेट चल रहा होगा आपके हसाब से तन के साब से गाड़ियं जाते हैं मतलब जिसा नपती होती ना जिसे यहां पर अ तो आपकी गाडि का बजन कितना है अगर एक जनरल बात करें रेट का 1617 रुपे चलता है अच्छा मैं 50 55 के सम्टिंग अब इसमें अगर माल का बात करें तो 50 तन तो लेके जाते हैं तो जैसे मान लिए कोई भी इनसान इस बिजनेस को करना चाहते हैं, तो जैसे जन्रल आइडिया बताइए ना, स्टार्टप केसे किया जा सकता है, इस रेट के बिजनेस का मतलब क्या कि चीज इसमें जरूरी है, क्या कि आप एक अउनर है, तो आप थ़ड़ा बता सकते हैं इ इसमें आना है, तो पहला पॉइंट तो आपको जमीनी स्टर पर आ कि इस चीज को समझना पड़ेगा, बिल्कुल जो मैं हमेशा बोलता हो वीडियो दबने, ना जैसे आप भी बोलते हो, प्रेक्टिकालिटी पर आपको ज्याजा द्याना है, ना किसी दोस्त की बात पर आन कि अब चाहर में Hmm… rupees को समझेया और उसको काम की क्या चंधा उसको काम की ना काम चंधा क sniff घ्जायों कर दो आप कैया सकता है इंसनमें पहला कर्दम, फाइनेंसेली होना, जी बैक अप होना, फाइनेंसेली कंडिशन थोड़ा अच्छा होना, सीविल अच्छी होना, इसके बाद से फर आफ्टर मार्केट में, आपका क्या जान पेचान है, उठना बेटना क्या है, वो लाइन होना, उसके बाद जैसे आपके तो जारूरी है, जब अपन रेद भरते हैं किसी भी पर्टिकुलर खदान से, क्या-क्या खर्ची अपने लगते हैं, भाईया सबसे पहले तो जो खदान पर जो रोल्टी कडवाते है, रोल्टी का पेशा लगता है, अभी करेंटली क्या लग रहा है, अलग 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 पेसे बहुत है किया अन्दाजन लगता है अन्दाजन लगवा को लग जब तीसे से तीसे अरुपई थे भर्वाएका पेसे आफिशा हो गया तो यह दो ही में खर्चा पानी उनका भगैर प्रकार से होता है या तो अपना ड्राइवर को अपना सेलरी के हिसाब से रख लीजी या फिर पाय ट्रिप के भथ्त्य के साब से रख लिए क्या दोनों क्राइटरिय में क्या फिमेंट होता है ड्राइबर का पेमेंट दे रहा हूं तो 15-16,000 रुपए पेमेंट बनती महीं नहीं नहीं के लिए अलग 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 अकॉर्डिंग डिवाइडिशन बना हुआ तो उनों गाड़ी आपकी 12 टायर है जी चौदा 16 और 10 टायर पे क्यों नहीं गया बगया दस तार का तो मार्केट रहा नहीं है अच्छा रेत के बिसे में और 12 टायर अभी प्रचलन में है क्योंकि मार्केट के साथ चलना रहता है जी बिल्कुल और 14 टायर और 16 टायर में नहीं यह जाएं अब दंदर करने बेटो आपको गली में भी जाना पड़ेगा तो पर आपको बहुत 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 दहने माद आपका देखा में आपको आपको सस्क्राइब भी करके रखाया आपका व्लोग मैं सम्टिंग एक साल से देख रहा हूं और आप तो मैं आपका वीडियो देखता था तो मैं सोचता था तब यहाँ इसा इत्फाक से बहिए से अगर मुलाकात हो जाए हो जाए इसमें क्या खर्चा निकाल के मतली अगर आप को पर तरीके से करें मार्केट को देखते हो तो पर टरिप पर गारी 10-12000 वाराम छोड़ती है अच्छा पिर तो आप बड़े पॉजिटिव हैं और नोजवान है इस लाइन में आ गए तो बड़ा अच्छा लगा और आप क्या कहना चाहेंगे सक्सेस्फुल लाइन है यह अगर किसी भी चीज में आप जाते हो उसका प्रोपर आपके पास नौलेज हो करने का सही तरीका हो और सिचुव कि अलम यह अगर्ट अगरल में इक्सपिरियंस एयु तक्कास यहां ट तो आप नोच侑 परीडि तो पड़े जाहें चाहुँ फ़ाइज हृझ में चलती गया उन इस एक व्रगड सो एक प्रफिट को देखते हुए बारा चका अब भी पूरा प्रिफिर मार्केट का चल रहा है अच्छा लेकिन अभी जो मार्केट में चलन देख रहा है जो प्रॉफिट देख रहे हैं वह बारा चका बढ़िया है अच्छा चल रही है अपग्रेट में अपर तरसको भी बढ़ाइं यह काफी अच्छा बिजिनस आपने चूज किया है तो इसमें बिल्कुल आपको सक्सेस मिलेगी इस अब मैनेज करके चीज़ों को कर रही है अबर बढ़िया चल रहा ए आप क्या लेना चाहें कोई लेना चाहें को आपने अपर रहतա है जियसे आप Tata लेते हो तो Tata में कोछ समस्य होती है महें not in a महें नहीं है ञाद इनसाना है प्रफर करता है service में तड़ आपने एरिये में चला में कि जब से क्रूंप हर जगाँ जगए घर दyसकी सबसे तेज मिलएगी तो यहां जादा बहुत जाहिए नहीं है पर में अपको जादा प्रशान करना के आपका जाधा ही टाइम देता जाराओ आपका जुद्ध में आपका बहुत भुत दन्यावाद दुबारा जरूर मुलक बहुत बहुत धन्यवाद बहुत अच्छा लगा आप से मिलकुल बिलकुल तो यह था हमारा पूरा वीडियो और मैंने तरफ से बहतर कोशिश करी जितना भी टाइम परिट मेरे पास था उन परिड़ में जो जो पूछ पाया सब मैंने आप लोगों के लिए क्लेक किया कि मैं बाद में वीडियो बन पाता है नहीं बन पाता है नहीं मतलब टाइम को मैंने में नहीं होता है नहीं दूसरी बात बता दो नमबर का मत पूछिए का भाई ने मना किया है नमबर शेयर करने से क्योंकि वह उल्लेड़ी जाधा बहुत वह बिजी रहते हैं यहां पर जो खद रहा हूं आप लोगों से लेकिन जल्दी नहीं मतलब जैसे जैसे मिलते जाएंगे और बाकि उसे बात करने में बहुत मजा आया काफी मोटिवेटेड इंसान है और मैं यह चाहता हूं कि आप भी वीडियो देखके मोटिवेट हूं अच्छे से इंफोमेशन आप लोगों क और एक चीज और भाई लोग महनत करोगे तो सब पॉसिबल है इस दुनिया में एसी कोई चीज नहीं है जो इंसान नहीं करता सारी चीज़े हैं सारे बिजनेस है या सारे काम है वो इंसान द्वारा ही करे जा रहा है बस वो महनत लगन और एक वो जो मैनेजमेंट होने वीडियो को लाइक करना आपको रेगूलेली देखने को मिलते रहे थांकिश तो मच गयास फो वचिंग दा वीडियो